आपके पास iQOO Z7 है या फिर Neo 7 कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप auto call recording कैसे सेट कर सकते हैं बिना अनाउंसमेंट के। तो इसके लिए आप डायलर पे जाएंगे। अगर आपके फ़ोन में ये वाला डायलर नहीं है तो यहाँ पे डायलर कैसे चेंज करना है वो आप अलग से वीडियो देख लेंगे मेरी, ठीक है। आप इस पे जाएंगे सेटिंग पे और यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग के ऑप्शन पे जाएंगे, रिकॉर्ड ऑल कॉल ऑटोमेटिकली कर लेंगे। तो ये बेस्ट होता है सारी की सारी कॉल रिकॉर्ड करने का तरीका। और मान लो कि आपको यहाँ पे सिर्फ एक दो स्पेशल नंबर ही रिकॉर्ड करना है तो रिकॉर्ड इस पे क्लिक कर लेंगे और कस्टम पे क्लिक कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पे कोई भी नंबर ऐड कर देंगे, प्लस पे जाके कॉन्टैक्ट में से ले लेंगे या फिर कोई भी नंबर मैनुअली ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से जैसे कि ये दो तीन नंबर मैं उठा लेती हूँ, ऐसे करके ऐड पे क्लिक कर देंगे। ऐड हो गया है। अब इन दोनों तीनों पर्सन की जब भी कॉल आएगी तो रिकॉर्ड होगी कॉल्स, और इसके बाद बैक कर लेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम कॉल करके देखते हैं। तो देख सकते हैं कॉल कनेक्ट हो गई है, रिकॉर्डिंग भी स्टार्ट हो गई है। रिकॉर्डिंग यहाँ से आप बंद कर सकते हैं, फिर से चालू कर सकते हैं, लेकिन ऑटोमेटिकली ये हो चुका है कॉल रिकॉर्ड। अब कॉल रिकॉर्डिंग सुनने के लिए आप यहाँ पे क्या करेंगे, फाइल मैनेजर को क्लिक करके ओपन कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑडियो पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप ऐसे स्लाइड करेंगे तो देख सकते हैं कॉल्स जो हमने दो रिकॉर्डिंग की है ना, अभी बंद करके दोबारा से स्टार्ट किया है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे दोनों साइड की कॉल रिकॉर्डिंग इजीली हो चुकी है। तो इस टाइप से आप इसको सेट कर लेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।